हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरी आज की एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बेसिकली कि आप कैसे अपने whatsapp के ऊपर जो अकाउंट क्रिएट करते हैं, ठीक है, अपना नंबर देकर। अगर आपने कोई और नंबर यूज़ करना है, ठीक है, तो उसके लिए आपको सिम खरीदने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको, ठीक है, आपका भाई आपको बताएगा कि कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जिससे आप अपना कोई भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं whatsapp के ऊपर। जो नंबर रहेंगे, ठीक है, वो इंडिया के तो नहीं रहेंगे, लेकिन हाँ आपको किसी अदर कंट्री का नंबर आपको मिल जाएगा, सक्सेसफुली आपका लॉगिन हो जाएगा अकाउंट। ऐसे एक और दोस्तों, एक पहली वीडियो मैंने अपने चैनल के ऊपर डाली थी जहां पे मैंने अपने एक आपको एप्लीकेशन के बारे में बताया था जिससे कि आप स्नैपचैट वगैरह ऐसे अदर एप्लीकेशन को अकाउंट लॉगिन के लिए वो नंबर यूज़ कर सकते थे। लेकिन क्या था कि वो नंबर जो थे whatsapp के लिए काम नहीं कर रहे थे, मुझे काफ़ी लोगों के कमेंट्स और मैसेज वगैरह आ रहे थे। तो इसीलिए दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए एक ऐसा एप्लीकेशन फाइंड आउट किया है, ठीक है ना। इस एप्लीकेशन की मदद से आप हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली अपना अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं, अकाउंट बना सकते हैं whatsapp के ऊपर। तो दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा दूंगा, ठीक है, कि कैसे आपने वो एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है, ठीक है, उसको इंस्टॉल करने के बाद उसका सेटअप कैसे करना है और आपको कैसे नंबर वो मिल जाएगा, ठीक है। और हाँ दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगा, आपको इस एप्लीकेशन का लिंक हमेशा की तरह मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगा। अगर किसी को नहीं पता है कि मेरा टेलीग्राम का चैनल कौन सा है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक जरूर मिल जाएगा, वहां से जाके आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आपको वहां पे हर एक एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा जिसका भी रिव्यू मैंने आज तक अपने चैनल के ऊपर दिया है, और इस एप्लीकेशन का भी लिंक दोस्तों मैं उसी टेलीग्राम चैनल के ऊपर दे दूंगा, ठीक है दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को आगे देखते देखते मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर देना और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपनी वीडियो की तरफ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप, आप देख रहे हैं Techin Deep YouTube Channel. शुरू करते हैं टेक की बात यानी Techin Deep के साथ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर एक और स्क्रीन मेरे मोबाइल की नजर आ रही होगी, ठीक है। यहाँ पे भी आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी, वो एप्लीकेशन आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी। मैं बार बार एक ही बात दोहरा रहा हूँ, ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे। तो वो एप्लीकेशन आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में मत ढूंढना, वहाँ पर आपको नहीं मिलेगा उसका लिंक, ठीक है ना। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में उसका मेरा लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है दोस्तों तो मुझे Instagram के ऊपर आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी चलते हैं दोस्तों सीधा एप्लीकेशन की तरफ। एप्लीकेशन जो है दोस्तों, ठीक है, उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो टेक्स्ट नाउ एप्लीकेशन का नेम है। काफ़ी सारे लोगों को पता है कि text now application play Google Play Store के ऊपर अवेलेबल है, लेकिन दोस्तों आपको एक बात मैं बता दूं कि ये वो वाला एप्लीकेशन बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वो एक पेड एप्लीकेशन है और इसमें आपको जो फीचर्स मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि जो ट्रिक दोस्तों वर्क करनी है वो इसी एप्लीकेशन में करेगी जो लिंक मैं आपको दूंगा, ठीक है ना। अदरवाइज अगर आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो उसमें ये ट्रिक बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो ध्यान से देखना, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे डाउनलोड करके क्या क्या सेटअप करना है, ठीक है। तो सिंपली जैसे दोस्तों हम इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको इसको साइन अप करना है। साइन अप पे जैसे हम क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप शो होगा। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई दिए जा रहे हैं, ठीक है, कि आपको लॉगिन करने हैं, इसको जो साइन अप करना है, साइन अप प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है। तो दोस्तों सिंपली मैं यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करूँगा। आपको कोई भी एक जीमेल की आईडी बना लेनी है, ठीक है ना। अगर पहले से बनी है तो वहाँ से आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ से दोस्तों मेरे तीन अकाउंट शो कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं किसी भी एक अकाउंट के ऊपर अपनी आईडी बना लेता हूँ। तो जो मेरा लिंक है, ठीक है, Techindeep का, ठीक है, मेरे Techindeep की आईडी है, तो मैं उससे ही अपना लॉगिन करूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने उस पर क्लिक किया था, ठीक है, अपना जो आईडी था, तो यहाँ पे दोस्तों सक्सेसफुली यहाँ पे साइन अप हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुली साइन अप तो हो गया। अब ये मांग रहा है दोस्तों get a phone number in your area को, ठीक है ना। तो आपको अपना एरिया कोड देना पड़ता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको नाइन वन बिल्कुल भी नहीं देना है, आपको अपने इंडिया का एरिया कोड बिल्कुल भी नहीं देना, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोकेशन भी यूज़ मत करना, यहाँ पे डोंट यूज़ लोकेशन पे नीचे की ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। हमको अभी कौन सा पिन कोड डालना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे दोस्तों हमको सिर्फ सेवन ज़ीरो फाइव करके डालना है, तो ठीक है। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपको कनाडा का फ्लैग जो है शो होना लगेगा, ठीक है ना। तो इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे कंटिन्यू का बटन है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको I agree का एक मैसेज आएगा, तो यहाँ पे आपको एग्री कर लेना है, ठीक है। एग्री करने के बाद दोस्तों ये कुछ टाइम लेगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सामने आपके कुछ नंबर शो हो गए हैं, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जो यहाँ पे फ्री नंबर दिखा रहा है उसके ऊपर क्लिक कर लेना, ठीक है, किसी भी एक नंबर के ऊपर। तो यहाँ पे नीचे कंटिन्यू कर देना है। तो जैसे दोस्तों हमने कंटिन्यू कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे सेटअप मांग रहा है तो इसको हम सेटअप कर देंगे। टेक्स्ट और मैसेजेस कॉल्स के लिए ये सेटअप मांग रहा है, तो इसको सेटअप करना ज़रूरी है, क्योंकि इससे क्या होगा दोस्तों कि आपको जो ओटीपी आएगा, ठीक है, अपने whatsapp के ऊपर, तो इसलिए ये सेटअप मांग रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे जो ऊपर का नंबर है, ठीक है, वो मेरे नाम के ऊपर, मेरी ईमेल आईडी के ऊपर जो है कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों आप सिंपल एक बार क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपका जो नंबर है वो क्लिपबोर्ड के ऊपर कॉपी हो जाएगा। तो आपको क्या करना, अब इसको मिनिमाइज़ करके अभी whatsapp को ओपन कर लेना अपने, ठीक है। तो जैसे ही मैं whatsapp को ओपन करता हूँ, इसको एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि यूनाइटेड स्टेट है, ठीक है, तो यहाँ पे हम चेंज कर इसको कनाडा कर लेंगे। सबसे पहले आपका कोई भी एरिया कोड पिन कोड लगा हो तो उसको हटा के आपको वन कर लेना है कनाडा के लिए, और यहाँ पे कनाडा सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे अपना नंबर जो था वो वाला पेस्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों हम पेस्ट करेंगे, नीचे नेक्स्ट का बटन है, नेक्स्ट पे हम क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो हाँ, एक बात और दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि आपको दिखा रहा है is banned from using WhatsApp connect contact support for help, ठीक ना। तो यहाँ पे दोस्तों ये दिखा रहा है कि ये वाला नंबर है जो whatsapp की तरफ से जो है बैन हो चुका है, ठीक है ना। तो अभी आपको यहाँ पे घबराने वाली कोई बात नहीं, ठीक है। आपका ये हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला, मैं आपको फिर से बता दूँ अभी क्या करना आपको, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एक बार आपको फिर से यहाँ से अपना सेटिंग में, सॉरी, यहाँ पे आपको मिनिमाइज़ कर लेना है एप्लीकेशन को। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसको आई बटन पे क्लिक कर लेना। आई बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है ना, इसको आपको एक बार फोर्स स्टॉप करके इसका क्लियर डेटा क्लियर कैश करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे हम जाएंगे मेमोरी के अंदर, सॉरी स्टोरेज के अंदर हम जाएंगे। स्टोरेज के अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्लियर डेटा पे हम क्लिक कर लेंगे।
ठीक है। तो अभी इसको हम दोबारा से एक बार ओपन कर लेते हैं। तो ये दोस्तों एक दो बार ऐसा होता है कई बार, ठीक है। तो इसमें कोई ऐसी टेंशन लेने वाली इतनी बड़ी बात नहीं है। फ्री में आपको नंबर मिल रहा है तो एक दो बार अगर करना भी पड़ गया तो कोई ऐसी वो बात नहीं है। तो यहाँ पे हम दोबारा से गूगल के ऊपर जाएंगे। अब इस बार मैं कोई और आईडी लेकर देख लेता हूँ, ठीक है। वैसे तो एक बार में भी जो है कनेक्ट हो जाता है, तो अगर नंबर सही में मिल जाए, ठीक है ना, अगर वो नंबर whatsapp में पहले बैन ना हुआ हो तो वो भी काम कर जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये कुछ मांग रहा है तो हम इसको अदर करके कंटिन्यू कर लेते हैं कुछ भी, क्योंकि ये मांग रहा है कि आपको किस चीज़ पर्पज़ के लिए नंबर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अलाउ कर देते हैं हम, कैंसिल कर लेते हैं। यहाँ पे सेटअप कर लेंगे एक बार, दोबारा से वही सारा प्रोसेस करना आपको, ठीक है ना। तो डोंट यूज़ लोकेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एरिया कोड फिर से वो सेवन ज़ीरो फाइव वाला भरना आपको, कंटिन्यू करना, एग्री करना है। और यहाँ पे दोबारा से वो फ़ोन नंबर गेट कर रहा है, ठीक है। आपको कोई भी एक नंबर उठा लेना है। तो मैं सबसे नीचे वाला नंबर पे यहाँ पे कंटिन्यू कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं नंबर कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे नंबर आ गया है, ठीक है। अभी इसको हम दोबारा से whatsapp के अंदर इनपुट करेंगे, इसको कट कर लेते हैं और दूसरा नंबर यहाँ पे पेस्ट करके, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। अभी देख सकते हैं दोस्तों सक्सेसफुली यहाँ पे आ गया है कि आपका नंबर जो है बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। तो ये बैन नहीं हुआ है। यहाँ पे दोस्तों जैसे मैं ओके पे क्लिक करूँगा, ठीक है, ओके पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हम नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कोड का ऑप्शन शो हो चुका है, ठीक है, कि आपको ये कोड भेज देगा। तो अभी दोस्तों यहाँ पे सिंपली दो आपको मिलेंगे, ठीक है ना। एक तो रीसेंट एसएमएस का मिलेगा और दूसरा मिलेगा दोस्तों कॉल मी का, ठीक है ना। आप किसी में भी चूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको मैसेज वगैरह नहीं आ रहा है इनकी तरफ से तो आपको कॉल मी पे क्लिक कर लेना है। तो पहले मैं हम मैसेज देखेंगे कि मैसेज हमको आता है कि नहीं आता है। तो रिसेंट एसएमएस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आ गया कि you are currently connected, you please wait one hour before trying again, ठीक है ना। तो एक बार तो हमने इनको बता दिया कि हमको मैसेज चाहिए, तो अभी देख लेते हैं टेक्स्ट नाउ में जाके कि मैसेज हमको शो होगा कि नहीं होगा, ठीक है। कोई बात नहीं दोस्तों, तो इसमें एसएमएस नहीं आया है। हम अभी चलेंगे कॉल मी पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। कॉल मी पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो अभी इसके इसकी तरफ से, एप्लीकेशन की तरफ से हमें कॉल आएगी, रिसीव होगी। तो देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे कॉल आ गई है, ठीक है। इसको मैं अभी आपके सामने ओपन करूँगा और एक सेकंड के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसको अनम्यूट पे कर लेता हूँ, स्पीकर पे कर लेता हूँ।
Five nine three zero three five. Your verification code is five nine three Zero three five. Your verification code is five nine three.
तो गाइस देख सकते हैं आप, इन्होंने मुझे जो verification कोड बता दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने verification कोड जो इनपुट कर दिया है, तो यहाँ पे सिंपली मैं इसको ज़रा स्किप कर लूँ, ठीक है। ये मेरा क्रेडेंशियल कोड है जो मैंने पहले भी इनपुट किया हुआ था। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे तो मुझे दो से तीन बार ये प्रोसेस बार बार करना पड़ा, ठीक है ना। इसमें क्या दिक्कत आ रही थी कि जो नंबर हम डाल रहे थे, ठीक है, एक तो वो पहले वाला जो नंबर था वो बैंड हुआ हुआ था whatsapp की तरफ से, और जो मैंने दूसरा वाला ट्राई किया था नंबर, उसमें क्या था कि किसी ने उस नंबर को ऑलरेडी यूज़ करके रखा हुआ था और उसके ऊपर अपना टू स्टेप verification लगाया हुआ था। इस इस वजह से दोस्तों मुझे उसमें प्रॉब्लम आ रही थी। तो अभी मैंने तीसरा नंबर वहाँ से सेम जो एप्लीकेशन है उसे उठाया, तो लेकिन मुझे अपनी जो ईमेल आईडी है वो कोई कोई और यहाँ पे लिंक करनी पड़ी, ठीक है ना। तो मैंने तीसरी कोई ईमेल आईडी अपनी लिंक की यहाँ पे। तो आपके पास भी अगर ऐसी कोई ईमेल आईडी एक्स्ट्रा पड़ी है तो उसके ऊपर आप कर करके देख सकते हैं, ठीक है ना। वह होपफुली के फर्स्ट टाइम में हो जाना चाहिए, अगर नहीं होता तो आप दो से तीन बार ट्राई करेंगे तो आपको कोई ना कोई ऐसा नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके दोस्तों मैंने यहाँ पे सक्सेसफुली अपना लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन नोट नाउ हम करेंगे, ठीक है ना। अपना बिजनेस नेम कोई भी देता हूँ, वैसे ये बिजनेस whatsapp के ऊपर मैंने बनाया अपना अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, अपना कोई भी एक नाम दे देता हूँ, ठीक है ना। तो कैटेगरी में हम फ़िलहाल के लिए ऐसे छोड़ देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है, क्या होता है क्या कि देखिए हम हमारा ये जो नंबर है, ठीक है, पर्सनली हमारा तो है नहीं ना कि हमने ना ही हमने इसको परचेस किया है। तो इसी वजह से दोस्तों ये जो नंबर है, ठीक है ना, जो हमें फ्री में मिलते हैं, तो ये रैंडम वाइज ना हर किसी को शो होते रहते हैं, ठीक है। अगर मैंने एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया, आपने भी किया है, और दुनिया में हज़ारों लाखों लोग हैं, ठीक है ना, जिन्होंने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है, तो ऐसे ही नंबर जो है रैंडमली उनको दिखाई देते हैं। अगर आपने इस नंबर को अपने लिए परमानेंट करना है तो वो कैसे करना आपको मैं बताता हूँ। आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे पहले अपना, ठीक है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एक अकाउंट है ऑलरेडी, ठीक है। <clears throat> मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है कि ये नंबर, ठीक है, जो यूज़ कर रहा था कौन इंसान कर रहा था यहाँ पे, ठीक है, उसका जो एक मैसेज है मुझे यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। इस पर आपने क्लिक करना है और सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको अकाउंट के सेक्शन में जाना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको टू स्टेप verification का एक कोड दिखाई दे रहा होगा। यहाँ को दोस्त, यहाँ पे दोस्तों आपने इनेबल कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको एक अपना पिन सेट कर लेना है। अभी मैं आप यहाँ पे अपना एक पिन सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो टू स्टेप verification है, ठीक है, वो सक्सेसफुली यहाँ पे इनेबल हो चुका है। इसको हम डन कर लेते हैं। अभी कोई भी दूसरा या तीसरा बंदा, ठीक है, हमारे इस नंबर को अगर उसके स्क्रीन पे डिस्प्ले पे उसकी एप्लीकेशन में शो भी हो रहा होगा तो वो चाह कर भी इस नंबर को नहीं ले ले पाएगा, क्योंकि इसका हमने टू स्टेप verification ऑन कर लिया है। जब तक उसको अपना टू स्टेप verification का कोड ही नहीं पता चलेगा दोस्तों, तो वो कैसे अपना इस नंबर को अपने फ़ोन में यूज़ कर सकता है। जैसे हमारे साथ प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है, सेम वैसी प्रॉब्लम अब उसके साथ भी आएगी। अभी दोस्तों ये नंबर हमारा परमानेंटली हो चुका है। यहाँ पे अब देखो दोबारा टू स्टेप verification मांग रहा है। अभी मैं इसको फिल कर लेता हूँ फटाफट से।
ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा परमानेंट के लिए हमारा नंबर बन चुका। अब इसको कैसे भी करके आप कहीं आ, कुछ भी करके कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। हाँ, टू स्टेप verification ऑन कर लीजिए अगर आपको ये नंबर परमानेंट के लिए चाहिए, हमेशा के लिए चाहिए तो, ठीक है। वरना कोई भी और एप्लीकेशन के ज़रिए इस नंबर को अगर उसने अपने एप्लीकेशन में देखा तो उसने इस नंबर को ट्राई किया तो आपका ये यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा और वो अपना वहाँ पर चल जाएगा, ठीक है। तो अगर इस नंबर के ऊपर आप कोई अपना बिजनेस के रिलेटेड कोई किसी से चैट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो वो जो इन्फॉर्मेशन है किसी और के पास भी ना आ जाए, इसके लिए आपको इसका टू स्टेप verification ऑन कर लेना है, ठीक है। इस बात को याद रखना। इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। मिलता हूँ दोस्तों आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।